श्रीभगवानुवाच संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयस्करावुभौ तयोस्तु कर्म संन्यासात् कर्म योगो विशिष्यते। कर्म संन्यास और कर्म योग ये दोनों ही परम कल्याणकारक हैं, परंतु उन दोनों में कर्म संन्यास से कर्म योग श्रेष्ठ है। भगवान श्री कृष्ण समझ गए हैं कि अर्जुन अज्ञानता की स्थिति में है, इसलिए ऐसा प्रश्न पूछता है कि दोनों में से कौन सा मार्ग श्रेष्ठ है। मार्ग अलग-अलग ज़रूर दिखते हैं, परंतु उनका फल तो एक ही है, अलग फल नहीं है। परंतु अर्जुन की जो स्थिति है, जो उसकी मानसिक, जो उसका इंटेलेक्ट है, उसको देखते हुए, उसकी मन और बुद्धि को देखते हुए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि कर्म योग श्रेष्ठ है, जिससे अर्जुन कहीं कर्म करना ही न छोड़ दे। ज़्यादातर लोगों की आदत क्या होती है, आराम से बैठना, कोई काम ही ना करना पड़े, क्या ज़रूरत है काम करने की, काम कोई करना ही नहीं चाहता। मजबूरी होती है तो काम करते हैं। घर में भी जब सब लोग इकट्ठे बैठे हों, रिलैक्स्ड बैठे होते हैं, तब उस समय यदि काम करने को बोल दिया जाए तो लगता है क्या ज़रूरत है, आराम से बैठते हैं। तो आलस्य मनुष्य की पहचान है जब तामसिकता बढ़ती है भीतर, तब उस समय काम करने का मन नहीं करता। काम कब किया जाता है? जब व्यक्ति का कोई स्वार्थ हो। ये नॉर्मली हम काम जैसे करते हैं उसमें स्वार्थ और अहंकार चाहिए, नहीं तो व्यक्ति काम नहीं करना चाहता। कुछ मिल रहा हो तो काम करेंगे, नहीं मिल रहा तो नहीं करते। और किसी की मदद करनी हो तो दस बार व्यक्ति सोचता है कि क्या ज़रूरत है, क्यों किसी के लफड़े में पड़े, क्यों किसी की परेशानी में फंसे। लोग करना ही नहीं चाहते मदद। तो भगवान श्री कृष्ण यहाँ समझाते हैं कि आत्मविकास यदि मनुष्य को करना है तो कर्म करना पड़ेगा। सबसे पहले तो व्यक्ति काम्य कर्म तो करे, कुछ तो कर्म करे, चाहे स्वार्थ से प्रेरित होकर करे, परंतु एक्टिवनेस तो आए। मन और बुद्धि में जो जड़ता है वो जड़ता हटे। जब तक वो जड़ता नहीं हटेगी तब तक कर्म नहीं हो सकते हैं। तो व्यक्ति की भीतरी इच्छाओं को जागृत करके कर्म कराए जाते हैं जब तमोगुण प्रधान व्यक्ति होता है। धीरे धीरे वो जब तामसिकता जाती है और मन और बुद्धि संतुलन में आने लगती है, तब उसके बाद व्यक्ति को समझाया जाता है कि तुम निष्काम कर्म की तरफ बढ़ो।
क्योंकि रजोगुण की क्रियाशीलता आ गई तो फिर अब सात्विकता लानी जरूरी है। तो बताया जाता है कि अहंकार को छोड़ो, निस्वार्थ भाव से कर्म करो। इसी को यज्ञ भावना भी बताया जाता है, कर्म योग बताया जाता है। तो यज्ञ भावना से कर्म करते हुए संसार का भला करो और उसके बाद ध्यान के लिए व्यक्ति को तैयार किया जाता है। जब तक अहंकार और स्वार्थ नहीं हटेगा तब तक आपके कर्मों में सुगंध नहीं आएगी। तो इस अध्याय के अंदर अहंकार और स्वार्थ कैसे हट सकता है, इसी के बारे में बताया गया है। तो भगवान कहते हैं कि निष्काम कर्म को जिंदगी में जगह दो, कर्म करो, क्योंकि कर्म करना ही मनुष्य के हाथ में है। जब तक व्यक्ति कर्म नहीं करेगा तब तक वह बंधनों से मुक्त भी नहीं होगा, वो आत्मविकास की सीढ़ियों पर चढ़ेगा ही नहीं। तो पहला कदम ही कर्म करना है। तो यहाँ पर भगवान कहते हैं कि आप कर्म कीजिए, और कर्म भी ऐसे जो निष्काम कर्म हो, जिसमें ना तो ईगो हो, ना ही कोई सेल्फ, कोई मोटिव हो, कोई सेल्फिशनेस हो कि यह मैं अपने स्वार्थ के लिए कर रहा हूँ, दूसरे की मदद भी इसलिए क्योंकि उससे हमें फ़ायदा होगा, ऐसे नहीं। निष्काम कर्मी कर्म करता है जिससे सारे समाज का, ब्रह्मांड का, पूरे विश्व का भला हो। वो इसलिए कर्म नहीं करता कि उसको बहुत फ़ायदा हो जाएगा और दूसरे को बहुत नुकसान होगा। तो निष्काम कर्म में आग्रह जो होता है वह होता है फल की इच्छा का त्याग कर देना, यानी फलाकांक्षा को छोड़ देना। जब हम कर्म को ही आनंद का विषय बना लेते हैं तब कर्म खेल बन जाते हैं, फूल बन जाते हैं। और जब कर्म खेल ना बने, वो एक सीरियस गेम बन जाए, सीरियसनेस जिसमें आ जाए, जिसके अंदर फल की इच्छा आ जाए, तो वो कर्म बंधन का कारण बनते हैं। जैसे बच्चे खेल खेल रहे हैं, छोटे-छोटे बच्चे एक साथ खेल खेल रहे हों। अब बच्चे खेल खेलते हुए ये नहीं सोचते किसको फर्स्ट आना है और किसको सेकंड, वो बस खेलते हैं और उसमें बड़ा आनंद लेते हैं। फुटबॉल का मैच चल रहा है, बच्चे एक दूसरे के साथ फुटबॉल खेल रहे हैं, एक बच्चा बॉल फेंकता है, दूसरा बच्चा फिर बॉल प्ले करता है, तो उसमें बड़ा आनंद आता है। कौन जीता कौन हारा बच्चों को तो याद भी नहीं रहता, वो इस झमेले में फंसते ही नहीं, उसके बारे में सोचते नहीं, वो सिर्फ रोज़ वो गेम खेलना चाहते हैं क्योंकि उस गेम को खेलकर बड़ा मज़ा आता है। वो गेम इसलिए नहीं खेलते कि मुझे जीतना है, कुछ पा लेना है। परंतु जब बड़े इन्वॉल्व हो जाते हैं तो क्या होता है, तो बच्चों का गेम भी फल की इच्छा से भर जाता है। हमारा बच्चा फर्स्ट आ जाए, दूसरे का बच्चा फर्स्ट ना आए, हमारे बच्चे का नाम हो, दूसरे बच्चे का नाम ना हो, बस हमारा हमारा हमारा, यानी सिर्फ अपना सोचते हैं, दूसरे के विषय में नहीं सोचते।
उस खेल को भी गंदा कर देते हैं, उसमें भी कंपटीशन आ जाता है कि बच्चा अगर बैडमिंटन खेल रहा है या टेनिस खेल रहा है तो मेरा बच्चा ही हमेशा कंपटीशन में आगे आए। बच्चे को प्रोत्साहित करना एक अच्छी बात है, लेकिन उसे गेम खेलने देना और गेम का आनंद लेने देना ये ज़्यादा बड़ी बात है। तो कर्म जब खेल बन जाते हैं तो निष्काम कर्म फलित होता है, और जब खेल भी कर्म हो जाए इसका मतलब है सकाम बुद्धि है, ऐसी बुद्धि है जो बुद्धि सिर्फ फल की इच्छा से प्रेरित है। तो निष्काम कर्मी जो कर्म योग कर रहा है वो फल की इच्छा से भरा हुआ नहीं होता, उसके लिए सारे कर्म खेल हैं। और जो कर्म संन्यासी होता है वो तो कर्म का ही त्याग करता है, क्योंकि इतने कर्म करे, इतने जन्मों तक कर्म करे, उसका क्या फल, उसका क्या रिजल्ट, उसकी क्या निष्पत्ति, क्या मिला इतने जन्मों में। तो सब छोड़कर तपश्चर्या के मार्ग पर चला जाता है। और निष्काम कर्मी क्या करता है, वो कर्म तो नहीं छोड़ता, जीवन के संघर्षों को नहीं छोड़ता, जीवन को जीता है, संघर्षों को भी जीता है, परंतु जो फल की इच्छा है उसका त्याग कर देता है। बस इस फल की इच्छा का त्याग करना ही आपको बंधनों से मुक्त करेगा, नहीं तो ये बंधन आपको जकड़ लेंगे, आपको रोक लेंगे इस संसार में, फिर जन्म होंगे, फिर बार-बार जन्म होंगे। हम शरीर, मन और बुद्धि इन्हीं सीमाओं से हम लिमिटेड हैं, इन्हीं सीमाओं के भीतर हम हैं। इसी कारण जो हमारी इच्छाएं होती हैं वो भी बहुत छोटी इच्छाएं होती हैं। जो देखा है बस वही इच्छा कर ली। और ये इच्छाएं जो मनुष्य की हैं ये हमेशा गलत ही होती हैं। एक समय जो हमारा मेंटल लेवल था, इंटेलेक्ट का लेवल था, जो इंटेलिजेंस थी, हमने उससे प्रेरित होकर कोई एक इच्छा कर ली। अब वो इच्छा तो हो गई, अब उस इच्छा की पूर्ति भी हो गई, लेकिन बाद में मन बदल गया, अब लगता है गलत ही मांग लिया, ये ना मांगा होता तो अच्छा था। उस समय वह लड़की अच्छी लगती थी, उससे विवाह कर लिया, लेकिन विवाह के बाद समझ आया कि उसका मेंटल लेवल मेरे मेंटल लेवल से मिलता नहीं है। फिर लगता है कि वो इच्छा क्यों पूरी हुई उस समय। अगर थोड़ा समय ले लेते, थोड़ा सोच विचार लेते तो ज़्यादा अच्छा जीवन हो जाता। लगता है कि ऐसा करियर, एक ऐसा प्रोफेशन हमने मांगा, उस समय वही ट्रेंड था, सभी वही कर रहे थे, हमने भी वैसा ही मांग लिया। लेकिन जब वही करियर, वही प्रोफेशन आपके सामने आ जाता है तो लगता है हमने क्यों ऐसा प्रोफेशन चुना, कुछ और चुन लेते ज़िंदगी में, शायद कुछ और स्टडी कर लेते, कुछ और बन जाते, वो ज़्यादा अच्छा रहता, हमने गलती कर दी। तो इच्छाएं मनुष्य करता जाता है और ज़्यादातर गलत ही इच्छा करता है, और ये गलत इच्छाएं मनुष्य की उसे कहीं भी पहुंचाती नहीं है। और संतुष्टि है भी कहाँ, जो मिला क्या उसमें संतुष्टि है? थोड़ी देर लगता है कि खुशी मिल गई, फिर उसके बाद फिर वही कहानी, फिर आगे की यात्रा शुरू हो जाती है। ये मन का हाल है। जो मिला हुआ है मनुष्य उसमें कभी सुखी नहीं रहता, जो नहीं मिला उसका सोचता है। जैसे जिह्वा हमारी टंग वहीं जाती है, उसी जगह, उसी खाली जगह जहाँ कुछ भी नहीं है, जहाँ दांत नहीं होगा वहीं जीभ जाएगी, और जहाँ दांत है वहाँ नहीं जाती। जो जिंदगी में नहीं है बस वहीं पर ध्यान है, जो है उसका धन्यवाद नहीं। भगवान ने जीवन दिया, इतने अच्छे रिश्ते दिए, सब कुछ तो दे दिया भगवान ने, पर मनुष्य का क्या हाल है, उसको तृप्ति मिलती ही नहीं है। कैसे मिलेगी तृप्ति? जो व्यक्ति भविष्य का सोचता रहता है और हर समय सोचता है, जो चिंताओं से ग्रसित है, वह कभी भी सुखी नहीं हो सकता, उसे सुख मिलेगा नहीं। वर्तमान में यदि दुख दिखता है और भविष्य में सुख दिखता है तो इसका मतलब है सकाम बुद्धि है, निष्काम बुद्धि नहीं। वो व्यक्ति आनंदित नहीं होता। वही व्यक्ति आनंदित होता है जो उसे मिल गया है, उसमें खुश रहना सीख जाता है। जो भी क्षण है उन्हीं क्षणों को आनंद से जो जीना सीख गया, वही व्यक्ति सही मायने में योगी है। भगवान कहते हैं कि निष्काम कर्म का जो मार्ग है वो श्रेष्ठ मार्ग है, अच्छा मार्ग है, क्योंकि ज़्यादातर लोग अर्जुन की समस्या से ही तो पीड़ित हैं। निष्काम कर्मी बनिए, सारा समय चिंता में रहना, फल की इच्छा में और उसकी चिंता से ग्रस्त रहने से कभी फल नहीं मिलता। जो हाथ में क्षण है उस क्षण का उपयोग कीजिए। लोग क्या करते हैं, जो फ्रस्ट्रेटेड है, जो ज़िंदगी में वो पा नहीं पाए जो पाना चाहते थे, तो वो क्या करते हैं, वो बातें करके, ख्वाब देखकर, सपने देखकर अपनी उस फ्रस्ट्रेशन को दूर करने लगते हैं। तो इससे ज़िंदगी नहीं चलती।
हम सोचते हैं कल आएगा वो दिन जब यह सपना पूरा हो जाएगा, कल पे और कल पे टालते जाते हैं। परंतु ये जो प्रोक्रेस्टिनेशन है, ये कल पे टालना, ये जीवन को कभी भी नहीं देता। जीवन आता है जब हम इसी क्षण का उपयोग करते हैं, नहीं तो आप टालते चले जाइए। कभी हम बैठेंगे भक्ति करेंगे, कभी ध्यान करेंगे, कभी मौका मिलेगा तो गुरु के चरणों में जाएंगे, गुरु के दरबार में बैठेंगे, कभी मौका मिलेगा तो हम अच्छाई के मार्ग पे चलना शुरू करेंगे, अपने भीतर आंतरिक गुणों का विकास करेंगे, कभी करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे, और एक दिन मृत्यु दर पर आ जाती है और फिर लगता है कि अब तो कोई कल नहीं। जो था वो समय तो हमने नष्ट कर दिया, और जो नहीं था उसकी सोच में हमने वो कीमती क्षण बर्बाद किए जो भगवान ने उपहार में दिए थे। इसलिए मौत से लोग डरते हैं, क्योंकि मौत सब कुछ रोक देती है, स्टॉप कर देती है। ये जीवन समाप्त हो जाता है और हम ये नहीं कह पाते हम कल करेंगे, परसों करेंगे। भक्ति करनी है, परमात्मा का नाम लेना है तो अभी इसी क्षण लीजिए। निष्काम कर्मी कभी कल पर नहीं टालता। जो फलाकांक्षा से पीड़ित हैं वो कल पर टालते हैं। यदि कोई व्यक्ति कल पर टाल रहा है, इसका मतलब है वो आज का क्षण नहीं जी रहा। और याद रखिए, कल कभी नहीं आता। जो है हाथ में मनुष्य के, वो आज का पल है। इसी क्षण, इसी क्षण जीवन को जिए। तो निष्काम कर्म कहता है यही क्षण है आपके पास। दो क्षण तो किसी के पास नहीं होते, एक क्षण है, उसी क्षण को जो जीना सीख गया और जो जिसके अंदर फल की दृष्टि नहीं है, फल की दृष्टि जिसने पोंछ दी, भविष्य में क्या मिलेगा और क्या नहीं मिलेगा इसे तो भगवान पे छोड़िए, क्योंकि वो आपके हाथ में कभी भी नहीं हो सकता। आपके हाथ में आपका कर्म है, यही क्षण है। तो वर्तमान क्षण को जो जीना सीख गया, कर्म करना जो सीख गया, वही जीवन को जीना सीख गया है। तो मनुष्य जो है हाथ में उससे कभी संतुष्ट नहीं। जो मिलना है, जो भविष्य है, उसकी जरूर योजनाएं बनाता रहता है। एक सुंदर मकान का सपना लिया, अब वो मकान मिल भी गया, परंतु कुछ समय के बाद फिर इच्छा होती है कि और बड़ा मकान आ जाए। जो है उसमें आनंद मनुष्य नहीं मनाता, परंतु आगे और आगे क्या मिल जाएगा उसकी रेस ज़रूर लगती है। कभी लगता है कि नींद की समस्या है, बस मेरी नींद ठीक हो जाए, एक बार नींद ठीक हो जाए तो सब कुछ मिल जाए, सब कुछ तो है ही, बस यही कमी रह गई। आज जब नींद भी ठीक हो जाती है, आप अपने आप को ठीक कर लेते हैं, योगाभ्यास करके, प्राणायाम करके, ध्यान करके, शरीर का सिस्टम ठीक कर लेते हैं और नींद भी ठीक आने लगती है। फिर व्यक्ति भूल जाता है जो उसको मिला उसमें तृप्ति नहीं रहती। फिर आगे कुछ और सोचने लग जाता है कि यह मिल जाए तो तृप्ति मिल जाएगी, आज मेरा बच्चा सेट हो जाए तो मैं खुश हो जाऊंगा। फिर बच्चा सेट हो गया, फिर लगता है इसकी शादी हो जाए तो संतुष्टि हो जाएगी। फिर उसकी शादी भी हो जाती है। फिर लगता है कि इसके बच्चे हो जाएं तो संतुष्टि मिलेगी। हम सरकाते जाते हैं अपनी संतुष्टि को। वो संतुष्टि आपको कभी भी नहीं मिलने वाली, क्योंकि आप इच्छाओं के भंवर में फंस चुके हैं और ये इच्छाएं आगे आगे और आगे लेके जाती हैं। ये कभी यह नहीं कहती कि आज जो अभी मिला है मैं उसका तो धन्यवाद करूं, जो भगवान ने दिया है मौका, जो भगवान ने गिफ्ट्स दिए हैं, क्या हम उन उपहारों का उपयोग कर पा रहे हैं? उनमें भगवान का धन्यवाद दे पा रहे हैं? काम तो कभी समाप्त नहीं होंगे आपके, कभी भी पूरा जीवन निकल जाएगा तो भी कर्म और आपके काम समाप्त नहीं होने वाले। व्यक्ति वही है जो संकल्पबद्ध होकर इसी क्षण जीवन को जीना सीखता है। याद रखिए, जो फल आकांक्षा से पीड़ित होगा, जो भविष्य के सुनहरे सपने में ही फंसा है, उसे कभी भी चीज़ें नहीं प्राप्त होती। चीज़ें उस मनुष्य को प्राप्त होती हैं जो उस सपने को सच करने के लिए कर्म करता है। सिर्फ ख्याली पुलाव बनाने से चीज़ें नहीं मिलती, कर्म करने से चीज़ें मिलती हैं। तो निष्काम कर्मी क्या करता है? जीवन को जीना सीख जाता है। तो जीवन जीना उसको आता है और उसके जो कर्म होते हैं उसके कर्म उसके लिए खेल बन जाते हैं। तो कर्म करना आनंद का विषय है, कर्म करना बोझ नहीं है कि ऑफिस में जाना है, नाइन टू फाइव की ड्यूटी करनी है, कमाना है, घर चलाना है, नहीं। काम करना उसके लिए आनंद का विषय बन जाता है। जो मिलता है या नहीं मिलता वो अलग बात, परंतु जो काम है, जो उसकी ड्यूटी है, वो उसके लिए आनंद का विषय है। यह निष्काम कर्मी फल की आकांक्षा से पीड़ित नहीं होता और जीवन का जो संघर्ष है उस संघर्ष को भी जीता है।
दूसरा जो मार्ग आता है वह अंतर्मुखी लोगों के लिए आता है। जो बहिर्मुखी हैं उनके लिए तो कर्म की बात बताते हैं भगवान श्री कृष्ण कि कर्म योग का पालन करो, निष्काम कर्म करो, क्योंकि ऐसे लोगों की जो ऊर्जा है वो बाहर की तरफ जाती है, परंतु कुछ लोगों की ऊर्जा आंतरिक बहती है। जो भीतर की तरफ ऊर्जा जिनकी बहती है उनके लिए कर्म संन्यास का रास्ता उपयुक्त है। तो ऐसे जो लोग होते हैं, जैसे म्यूजिशियंस हुए, चित्रकार हुए, जितने क्रिएटिव लोग होते हैं, तो वो जो कर्म करते हैं वो कर्म आंतरिक ज़्यादा होते हैं, बाह्य कर्म कम होते हैं। जैसे अर्जुन जो कर्म करता है, तीर चलाता है, तो व्यक्ति की मृत्यु हो गई, उसको कोई टाल नहीं सकता। पत्थर पर जैसे लकीर है, बिल्कुल ऐसे ही ठोस कर्म होते हैं। परंतु जो सितार बजा रहा है, वो सितार बजाते हुए जो ध्वनि प्रोड्यूस कर रहा है, जो संगीत उत्पन्न हो रहा है, वो संगीत अभी पैदा भी नहीं हुआ, हवा में गया और लुप्त हो गया। तो ये सपनों को साकार करने वाले कर्म हैं। ये बड़े ही डेलिकेट कर्म होते हैं, ये न के बराबर होते हैं। तो जैसे कवि के अंदर आंतरिक कविताएं ज़्यादा फूटती हैं और बाहर कम आती हैं। लाखों कविताएं अंदर घूमेंगी और फिर एक रचना संसार के लिए आती है, यानी आंतरिक रूप में ऊर्जा ज़्यादा बहती है। तो जिनकी आंतरिक रूप में ऊर्जा ज़्यादा बहती है उनके लिए कर्म संन्यास का मार्ग है, यानी वो कर्मों का ही संन्यास कर देते हैं। वो कर्म करते नहीं, वह अपने अंदर की ऊर्जा में ही समाहित रहते हैं। तो दोनों ही मार्ग है मनुष्य के सामने। भगवान ने दोनों ही मार्ग रखे, सांख्य का मार्ग भी रखा और योग का मार्ग भी रखा। इन दोनों मार्गों में से जैसे आपकी ऊर्जा बहती है उसी मार्ग का चुनाव करना चाहिए। 90% लोगों के लिए अर्जुन जैसे हालात हैं, इसलिए कर्म योग उनके लिए ज़्यादा अच्छा। और बहुत ही गिने चुने और थोड़े से लोग होते हैं जिनके लिए कर्म संन्यास का मार्ग उपयुक्त होता है। इसे भगवान श्री कृष्ण इस श्लोक में समझाते हैं कि दोनों मार्ग हैं, परंतु जो मार्ग ज़्यादा लोगों के लिए अच्छा है वो कर्म योग का है, क्योंकि इससे आपका अंतःकरण शुद्ध होता है, आपकी तामसिकता जाती है, राजसिकता जाती है और आपके अंदर सतोगुणी प्रवृत्ति ज़्यादा प्रबल होती है। तो सात्विकता बढ़े और तामसिकता घटे, इसके लिए भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को इस श्लोक में समझाते हैं कि तुम कर्म करो।